C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए उर्दू की पाठ्य पुस्तक अपनी ज़बान भाग दो।
अपनी ज़बान, सातवीं जमात के लिए उर्दू की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं अपनी ज़बान भाग दो का बीसवां सबक।
सबक नंबर 20 Olympic Khel. सफ़ा नंबर एक सौ सैंतीस।
ओलंपिक यूनानी लफ्ज़ ओलंपिया से बना है। यूनान दुनिया का एक कदीम मुल्क है और खूबसूरत और कुशादा वादी का नाम है। इस वादी में हर चौथे साल यूनान वालों के अदबी और वर्जिशी मुकाबले हुआ करते थे। इसी वजह से यहाँ खेले जाने वाले खेलों को Olympic Khel का नाम दिया गया।
कहा जाता है कि खेलों का पहला ओलंपिक मुकाबला हज़रत ईसा की पैदाइश से बारह सौ तिरपन साल पहले हरकुलिस ने शुरू किया था। इस रिवायत का कोई तारीख़ी सबूत नहीं है। तारीख़ी एतबार से ये कहा जाता है कि ये मुकाबले आठ सौ चौरासी क़ब्ल मसीह में शुरू हुए और सात सौ छिहत्तर काफ मीम से हर चार साल के बाद पाबंदी के साथ होने लगे। इस ज़माने के दस्तूर के मुताबिक ये खेल एक महीने तक जारी रहते थे।
Olympic खेलों में जो खिलाड़ी तीन मुकाबलों में अव्वल आते, उनके मुजस्समे बनाकर ओलंपिया के मैदान में नस्ब कर दिए जाते थे। जब ये फातेह खिलाड़ी अपने अपने शहरों में वापस जाते तो आम दरवाजे से दाखिल नहीं होते थे, बल्कि उनके लिए शहर की चार दीवारी तोड़कर रास्ता बनाया जाता था। इन खिलाड़ियों का इस्तकबाल बड़े जोशो खरोश से किया जाता।
Olympic Khel त्यौहार के तौर पर मनाए जाते। उनके शुरू होने से पहले पूरे यूनान में ऐलान किया जाता कि ओलंपिया के मुकाबले होने वाले हैं। इस ऐलान का मकसद ये होता था कि मुल्क के हर गोशे से लोग बेखौफ ख़तर मुकाबलों में शिरकत के लिए आ सकें।
इन खेलों में हिस्सा लेने वालों के लिए ये ज़रूरी था कि उन्होंने कोई जुर्म ना किया हो, उनके अमाल अच्छे और पाकीज़ा हों। उन्होंने कम से कम दस महीने मुकाबले की तैयारी की हो और आखिरी महीना ओलंपिया में गुजारा हो।
सफ़ा नंबर एक सौ अड़तीस। मुकाबले से पहले खिलाड़ियों की फिटनेस का मुआयना किया जाता और वो खेलों में दयानतदारी से हिस्सा लेने का अहद करते।
उन लोगों की बड़ी इज़्ज़त की जाती। शायर उन पर नज़में लिखते, संगतराश उनके मुजस्समे बनाते, अवाम जुलूस निकालते और ये खिलाड़ी मुल्क के बेहतरीन फर्जंद कहे जाते। जैतून की पत्तियों का ताज बनाकर उनके सिरों पर सजाया जाता। यूनानियों के नज़दीक किसी खिलाड़ी का ये सबसे बड़ा एजाज़ था।
Olympic खेलों का ये सिलसिला तीन सौ चौरानवे तक जारी रहा। बाद में ये मुकाबले बंद हो गए। ओलंपिया के मैदान में सन्नाटा छा गया और खेलों का ये सिलसिला 1500 साल तक बंद रहा।
उन्नीसवीं सदी के आखिर में एक फ्रांसीसी नौजवान कोबेतीन ने Olympic खेलों को दोबारा शुरू करने का इरादा किया। वो ओलंपिया गया जहाँ उसे ख्याल आया कि खेलों के आलमी मुकाबले शुरू किए जाएँ। उसने अठारह सौ चौरानवे में दुनिया भर से खेलों के नुमाइंदों को बुलाया और अपने ख्याल का इजहार किया। सबने उसकी भरपूर तायीद की और हर ताउन का यकीन दिलाया। उसके बाद सबसे पहले यूनान के शहर एथेंस का इंतखाब हुआ और 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को फिर से Olympic Khel शुरू हो गए।
अठारह में जब Olympic Khel दोबारा शुरू हुए तो उसमें सिर्फ़ तेरह मुल्कों के खिलाड़ी शरीक हुए। अब ये खेल हर चौथे साल पाबंदी से होने लगे और इनकी मकबूलियत बराबर बढ़ती चली गई। 1908 तक Olympic Khel दुनिया भर में मशहूर हो गए। यहाँ तक कि 1912 में जब स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में Olympic Khel हुए तो उनमें तमाम बर्रे आजमों के लगभग ढाई हज़ार खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। इनमें सत्तावन औरतें भी शामिल थीं। पहली जंग अजीम के ज़माने को छोड़कर हर चार साल के बाद मुख्तलिफ़ मुल्कों के ये मुकाबले ओलंपियाई खेलों के नाम से होने लगे।
सफ़ा नंबर एक सौ उनतालीस। दूसरी जंग अजीम के दौरान भी ये खेल ना हो सके। जंग के बाद 1948 में लंदन में ओलंपियाई मुकाबले हुए, जिनमें 122 मुल्कों के 10,000 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। खेल शुरू होने से पहले मुख्तलिफ़ मुल्कों के जब खिलाड़ी कदम से कदम मिलाकर स्टेडियम में चलते हैं तो ये मंज़र बड़ा दिलफरेब होता है। सबसे आगे यूनान के खिलाड़ी होते हैं। इसके बाद अंग्रेज़ी हरूफ तहज्जी के एतबार से दूसरे मुल्कों के खिलाड़ी होते हैं। मेज़बान मुल्क के खिलाड़ियों का दस्ता आखिर में होता है।
इस मौके पर बेशुमार कबूतर छोड़े जाते हैं और फिर सबकी नज़रें उस ओलंपिक खिलाड़ी पर पड़ती हैं जो ओलंपिक की मशाल लेकर स्टेडियम में दाखिल होता है। ये मशाल ओलंपिया में सूरज की किरणों से रोशन की जाती है। इसे एक के बाद एक खिलाड़ी लेकर उस मुल्क की तरफ़ दौड़ता है जहाँ उस साल के Olympic Khel होने वाले हैं। जब तक खेल जारी रहते हैं, ये मशाल जलती रहती है। खेलों के ख़त्म होने पर इसे बुझा दिया जाता है और उसी मौके पर अगले Olympic खेलों के लिए मुल्क और शहर का ऐलान कर दिया जाता है। सफ़ा नंबर 140।
ओलंपियाई खेलों का अपना झंडा है। इसकी ज़मीन सफ़ेद है जो अमन की निशानी है। सफ़ेद ज़मीन पर नीले, पीले, काले, सब्ज और लाल रंगों के पाँच दायरे हैं। ये दायरे एक दूसरे से मिले होते हैं। ये दायरे पाँच बर्रे आज़मों की अलामत हैं। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, शिमाली अमरीका और जनूबी अमरीका की अलामत हैं। लेकिन अब ये दायरे बैनुल अक़वामी बिरादरी का निशान बन चुके हैं। इन पाँच रंगों में दुनिया के हर कौमी झंडे का कोई न कोई रंग शामिल है।
ओलंपिक का मोटो लातीनी ज़बान में है, जिसके मानी हैं और तेज़, और ऊँचा, और मज़बूत। ये मोटो खिलाड़ियों को मोहब्बत, मेहनत और क़ुव्वत के साथ मुकाबला करने के लिए आमादा करता है। खेलों की अहम बात महज जीतना नहीं, बल्कि इनमें हिस्सा लेना है। यही वजह है कि खेल को खेल के जज्बे के साथ खेलने वाला मुकाबले में हारने के बावजूद लोगों का दिल जीतने में कामयाब हो जाता है। सफ़ा नंबर 141। मानी याद कीजिए। कुशादा,
खुला हुआ, फैला हुआ।
वादी,
पहाड़ों के दरमियान की जगह।
मुनक़िद होना,
कायम होना, करार पाना।
मुजस्समे,
मुजस्समे की जमा, बुत।
नस्ब करना,
लगाना, खड़ा करना, कायम करना।
शहर पनाह,
शहर की चार दीवारी, फसील।
संगतराश,
पत्थरों को तराशने वाला, मुजस्समा बनाने वाला।
फर्जंद,
बेटा।
एजाज़,
इज़्ज़त, तकरीम व ताज़ीम, इनाम।
बैनुल अक़वामी,
मुख्तलिफ़ कौमों का।
ताइद,
हिमायत, तरफदारी।
बर आज़म,
खुश्की का बहुत बड़ा हिस्सा जिसमें कई मुल्क शामिल हों।
फ़तेह याब,
जीतने वाला।
स्टेडियम,
वो ख़ास जगह जहाँ पर खेलों के मुकाबले हों।
हरूफ तहज्जी,
किसी ज़बान के शुरू से आखिर तक के बुनियादी हुरूफ।
दस्ता,
खिलाड़ियों का ग्रुप, फौज की टुकड़ी।
अलामत,
निशानी, पहचान।
मोटो,
वो ख़ास निशान जिससे किसी ग्रोह या इदारे की पहचान होती है।
आमादा,
तैयार, राज़ी।
लातीनी ज़बान।
यूनान की पुरानी ज़बान।
सफ़ा नंबर एक सौ बयालीस। सोचिए और बताइए। सवाल एक।
Olympic खेलों का आगाज़ कैसे हुआ?
सवाल दो।
पुराने ज़माने में Olympic खेलों का ऐलान किस तरह किया जाता था?
सवाल तीन।
Olympic खेलों में शिरकत के लिए खिलाड़ियों के लिए क्या शर्तें थीं?
सवाल चार।
Olympic खेलों में जीतने वाले खिलाड़ियों की किस तरह इज़्ज़त अफजाई की जाती थी?
सवाल पाँच।
Olympic खेलों को बैनुल अक़वामी सतह पर शुरू करने की तहरीक किसने की?
सवाल छः।
औरतों को Olympic खेलों में हिस्सा लेने का मौका कब से मिला?
सवाल सात।
Olympic झंडा किस बात की अलामत है?
सवाल आठ।
Olympic का मोटो किस ज़बान में है और इसका क्या मतलब है?
सवाल नौ।
Olympic Khel किस जज्बे से खेले जाते हैं?
सफ़ा नंबर एक सौ तैंतालीस। दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
मुनक्किद होना,
अहद करना,
संग तराश,
पाकीज़ा,
मकबूलियत,
बैनुल अक़वामी,
मशाल,
बर आज़म।
राजधानी।
पढ़िए और समझिए।
उन्नीसवीं सदी के आखिर में एक फ्रांसीसी नौजवान कुबेतीन ने Olympic खेलों को शुरू करने का इरादा किया।
कोबेतीन का ख्याल था उसके दिमाग के साथ जिस्म की नशोनुमा भी ज़रूरी है।
वो खुद ओलंपिया गया।
जहाँ उसे ख्याल आया कि क्यों ना खेलों के आलमी मुकाबले शुरू किए जाएँ।
पहले जुमले में कुबेतीन इस्म है और बाद के जुमलों में इस, वो, उसे कुबेतीन के लिए इस्तेमाल हुए हैं। ये अल्फाज ज़मीर कहलाते हैं।
अमली काम।
Olympic खेलों के बारे में दस जुमले लिखिए।
Olympic Khel अब तक किन किन मुल्कों में हो चुके हैं, उसकी फहरिस्त बनाइए। सफ़ा नंबर एक सौ चवालीस।
गौर करने की बात।
ये बात जितनी मशहूर है, उतनी ही सच भी है कि सेहतमंद जिस्म में सेहतमंद दिमाग होता है। इसीलिए इंसान सेहतमंद रहने के लिए तरह तरह के जतन करता है। काम के वक्त काम, आराम के वक्त आराम करता है। वर्जिश करता है और खेल कूद कर अपने आप को सेहतमंद और तंदुरुस्त रखने की कोशिश करता है।
खेल सिर्फ वर्जिश ही नहीं, इंसानी तफरी का बड़ा जरिया भी है। खेल का जज्बा इत्तेहाद और इत्तेफाक की तालीम देता है। पुराने ज़माने में खेल बहुत मुश्किल और जानलेवा होते थे, मगर वक्त के साथ-साथ इनमें सुधार होता गया और अब इनमें पहले जैसी दिक्कतें नहीं, अलबत्ता मेहनत ज़रूर है। आजकल दुनिया भर में खेलों के मुकाबले होते हैं और सारी दुनिया के खिलाड़ी इनमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं।
हमारे ज़माने में खेलों के सबसे बड़े मुकाबले ओलंपिक मुकाबले हैं। ओलंपिक में दुनिया के तकरीबन सौ ममालिक हिस्सा लेते हैं। इन मुकाबलों में सारी दुनिया को प्यार, मोहब्बत और यकजहती की डोर में बाँध दिया जाता है। चूँकि इसमें दुनिया भर के खिलाड़ी हिस्सा लेते हैं, इसीलिए ओलंपिक खेलों को बैनुल अक़वामी मुकाबलों का दर्जा हासिल है। ये मुकाबले इत्तेहाद इत्तेफाक की बेमिसाल नमूने हैं।
इसी के साथ अपनी ज़बान भाग दो का बीसवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक 21 आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.